आसान तरीके से बिल्कुल आप एग्जैक्ट सही ड्राइंग कैसे बना सकते हैं। और आपको बता दें कि SET SQUARE का जो प्रयोग है वो हम किसी जब कोई ड्राइंग में आकृति हो 30 डिग्री के ऊपर या 45 डिग्री के ऊपर हमें कोई बनानी हो ऑब्जेक्ट की, तब हम उस SET SQUARE का प्रयोग करते हैं। ज़्यादातर हम SET SQUARE का प्रयोग आइसोमेट्रिक जब व्यू बनाते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट का, उस वक्त हम उसको SET SQUARE की सहायता से ही हम बनाते हैं। तो आपने देखी होगी SET SQUARE कैसे होती है, या आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ। ये दो सेट आते हैं, एक तो ये है और दूसरा आपका ये दो सेट आते हैं, ये अलग अलग साइज के अंदर आते हैं। लगभग जो मोस्टली है आईटीआई के अंदर ड्राइंग में वो आठ बाई दस इंच का ही हम SET SQUARE प्रयोग करते हैं। जैसे कि आप ये देख रहे हैं मेरे हाथ में है जो बिल्कुल समकोण त्रिभुज के आकार की जो सेट है, उसको उसके अंदर क्या है आपके जो अलग अलग कोण है, जो ये वाली कॉर्नर है यहाँ पर 45 डिग्री का कोण होता है, और जो दूसरी साइड है यहाँ पर लेफ्ट साइड में यहाँ भी 45 है, और बीच में क्या है यहाँ पर आपका 90 डिग्री का कोण होता है। तो जो एक सेट है इसके अंदर दोनों लेफ्ट और राइट कॉर्नर पर 45 डिग्री हो गए और बीच में आपका यहाँ 90 डिग्री का होता है कोण। सेकंड जो सेट है उसमें आपकी जो ये लंबी सी चौथ साइड चौथ सी बनी हुई है, इस साइड पर आपका होगा 30 डिग्री और इसके बिल्कुल अपोजिट होगा आपका 60 डिग्री यहाँ पर लेफ्ट साइड में, और यहाँ फिर आपका 90 डिग्री होगा। तो इसके अंदर आपको तीन कोण मिलेंगे, 30 डिग्री यहाँ राइट साइड में, 45 डिग्री और 90 डिग्री। और जो पहले मैंने आपको दिखाई है उसमें दोनों लेफ्ट और राइट पर आपके 45 और बीच में यहाँ पर 90 डिग्री का यूज़ होता है। तो जब हम आइसोमेट्रिक ड्राइंग बनाते हैं तो जो हमारी ये जो मेरे हाथ में है सेट, इसका हम एज ए हेल्पर यूज़ करेंगे, और जो ये हमारी दूसरी है SET SQUARE, इनको दोनों को आपस में यूज़ करेंगे। जो नीचे वाली है वो इसको एज ए हेल्प करेगी, स्लाइड करने के काम आएगी जब हम आइसोमेट्रिक ड्राइंग बनाएंगे। जब 45 की अगर कोई ड्राइंग बनानी है, जैसे कि ओब्लिक जो व्यू होता है projection के अंदर, तो उसमें हम ये 45 वाली यूज़ करेंगे, और उसमें ये जो 30 60 90 वाली है वो आपको एज ए स्लाइडर काम करेगी। तो आज हम इस वीडियो में आपको आइसोमेट्रिक व्यू किस तरह से बनाते हैं वो आपको सिखाएंगे। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, ड्राइंग में एक आपने एक बेस लाइन आपने यहाँ ड्रा करनी है।
जब भी आइसोमेट्रिक ड्राइंग बनाएंगे आपने एक बेस लाइन लेनी है। अब इस बेस लाइन के ऊपर आपने जो ये है हमारी 45 वाली, इसको आपने यहाँ सेट कर लेना है इस लाइन के ऊपर, और इसका एक मिड पॉइंट हम ले लेंगे और यहाँ हम 90 डिग्री का कोण बना के एक हम 90 डिग्री के ऊपर ऐसे एक रेखा लगाएंगे। उसके बाद जो आइसोमेट्रिक मैंने आपको बताया था कि जो ड्राइंग है आपकी 30 डिग्री के ऊपर बनती है, तो आपने ये 90 डिग्री की लाइन लगानी है सबसे पहले तो सेंटर में, फिर इसको ऐसे आपने स्लाइड करना है राइट की तरफ और ये आपका इस तरह से आपने सेट कर लेना है थोड़ी सी ऊपर डिस्टेंस पर। ये आपका राइट साइड की 30 डिग्री का कोण बन गया है, तो इसके ऊपर आपने एक ऐसे लाइन ड्रा कर देनी है। उसके बाद फिर इसको आपने ऐसे एंटी क्लॉकवाइज उल्टी दिशा में इसको घुमाना है, तो ये आपकी अब लेफ़्ट साइड की 30 डिग्री बन जाएगी। बिल्कुल इस पॉइंट की सीध में आपको सेट करना है और आपने एक लाइन यहाँ ड्रा कर देनी है। उसके बाद जो भी आपने इस आइसोमेट्रिक का साइज़ लिया है उसको आपने मेज़र कर लेना है, जैसे कि अभी हम यहाँ कर रहे हैं, जैसे कि हम यहाँ आपको क्यूब बना के दिखा रहे हैं। यहाँ आपने 5 सेंटीमीटर निशान लगा लिया है। ऐसे ही इस साइड 30 डिग्री पर भी आपने 5 का निशान लगाना है और यहाँ जो वर्टिकल है हाइट है ये भी आपने 5 की सेंटीमीटर निशान लगा लेने है। वापस आपने इसको बेस लाइन पर सेट करना है और जो दूसरी SET SQUARE है उसको आपने यहाँ जो हमने ये 5 का निशान लगाया था यहाँ सेट करके आपने एक 90 डिग्री पर ऊपर की तरफ एक लाइन खींच लेनी है। फिर इसको ऐसे स्लाइड करते जाएंगे, जो लेफ़्ट साइड में हमने यहाँ मार्क किया था 5 सेंटीमीटर का, उसके ऊपर भी आपने एक लाइन ड्रा कर देनी है वर्टिकल में 90 डिग्री पर। इसको आपने फिर वापस स्लाइड करना है और जो यहाँ हाइट पे हमने जो मार्क किया था वहाँ सेट करके 30 डिग्री के ऊपर आपने यहाँ इन दोनों लाइनों के बीच में आपने ये लाइन ऐसे ड्रा कर देनी है। इसको फिर आपने ये ध्यान रखना किस तरह से रोटेट करना है, इसको आपने एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करना है। वापस यहाँ इस 5 वाले पॉइंट पर आपको सेट करना है और इस साइड भी आपने एक लाइन ड्रा कर देनी है।
इसको थोड़ा सा हम बढ़ा लेंगे, यहाँ लाइन तक टच कर लेंगे 90 डिग्री के ऊपर। फिर आपने वापस 30 डिग्री पर सेट करना है और इस पॉइंट पर आपको यहाँ लाना है और यहाँ 30 डिग्री के कोण पर ही हमने यहाँ इसको ऐसे एक रेखा ड्रा कर देंगे। फिर वापस आपने इसको क्लॉकवाइज घुमा के दूसरी तरफ जो एंगल है वापस वहीं सेट करना है और राइट वाली जो 30 डिग्री है उसके हिसाब से आपने इसको लाइन मिला देना है। ये आपका क्यूबॉइड घन आपका तैयार हो चुका है 30 डिग्री के ऊपर। इसके बाद जो एक्स्ट्रा लाइंस हैं उनको आपने इरेज कर देना है यहाँ से। तो इस तरह से आपका ये क्यूब आपका आइसोमेट्रिक क्यूब आपका तैयार हो चुका है। तो कोई भी आइसोमेट्रिक व्यू आपको जब बनाना हो तो इस तरह से आपने SET SQUARE का प्रयोग करके आपको बनाना है। आपने ध्यान रखना है कि किस तरह से मैंने यहाँ आपको करके दिखाया है कि एक तरफ तो आपने ये आपकी लेफ़्ट साइड की 30 डिग्री के ऊपर रख के इस तरह से लगानी है लाइन, और एक बार आपको ऐसे अपोजिट डायरेक्शन में इसको मूव करके इस तरह से लगानी है। तो ये बिल्कुल इजी है गाइज, एक बार आप करोगे ट्राई तो आपको बिल्कुल समझ आ जाएगा। उसके बाद चाहे किस तरह का भी आपकी जो ड्राइंग हो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी बनाने के में। तो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि आइसोमेट्रिक जो है व्यू है या कोई भी आइसोमेट्रिक ब्लॉक है वो SET SQUARE की सहायता से किस तरह से तैयार करते हैं, वो आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर कीजिएगा। अगर आप नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो जब भी मैं आप अपलोड करूं आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you.